इस बीच एक बड़ी खबर मिल रही है रांची से जहां च्छ दिनों से लापता बच्चे का शौबरामत किया गया है गाउं के ही कुएं से बच्चे का शौबरामत किया गया है बच्चे की पैचान शहनवास के रूप में हुई है परिजनों ने अगवा कर हत्या का संदेह ज गाओं की ये घटना है जिसमें फॉलिस चान बीन में जुट गई है बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं पेथोरिया थाना शेत्र के हेट कौन की गाओं में कुए से एक बच्चे का शव बरामत किया गया है बताया जा रहा है कि बच्चा छे दन से लापता था और कुए से उसका शव बरामत किया गया है परिजनों ने आपहरन के बाद हत्या का अंदेशा जटाया है फराल पुलस मामले की छान बीन में जुट गई है और दिक जौनकारी के साथ हमारे सेयोगी इमरान जुट रहा है इमरान छे दिन से लापता बच्चे का शव कुए से ब करब में परिजनों ने अपहरन की असंका बी जाहिर की ती जिसके बाद पिट्रले थाने में मामला दर्च किया गया घाथा लेकिन आज वे महीं गाओं के कुए से मुट से बच्चे का सौब रामत किया जाता है पुलिस मामली के तप्रीश में जूट गई है कि बच्चा वहां पर खुच से गिर गया या तिर किसी के दवारा बच्चे को कुवे में फेका गया है या पिर कोई और अन्य मामले हैं इस पुरे मामले में चुकि शुरू से ही परिवार के साथ आपास के एक अन्य व्यक्ति के साथ भी पुरा बिवाद चल रहा था उसी बिवाद के बाद ये अपाहन की गटना को अंजाम देया गया और अपिर आप जखकर के सौ बरामत किया ज पहुंची है डियस पी मौके में पहुंचे हैं मावले की तप्तीश में जुड़ गई है धन्यवाद इमरान इन तमाम जानकारियों के लिए एक्स्क्लूसिव तस्वीर हम आपको देखा रहे हैं सबसे पहले निउस एलेवन भारत पर च्छह दिन से लापता बच्चा झाल झाल